अस्सलाम वालेकुम मैं हूं अदनान AGRICULTURE WORLD में खुश आमदीद।
धान की पत्ता लपेट सुंडी की पहचान। पत्ता लपेट सुंडी का साइंसी नाम Cnaphalocrocismedinalis और फैमिली Pyralidae ऑर्डर Lepidoptera है। धान की फसल का ये एक कभी कभार आने वाला कीड़ा है जिसे स्पोरेडिक पेस्ट ऑफ राइस कहते हैं। पत्ता लपेट सुंडी का बालिग गोल्डन रंग का या येलो ब्राउन रंग का होता है और आठ से दस मिलीमीटर इसकी लंबाई होती है। पत्ता लपेट सुंडी के अंडों का रंग क्रीम कलर का होता है। मादा बैज़वी अंडे 50 से 55 तक पत्तों के ऊपर देती है। लार्वे का रंग हल्का पीला होता है या सफ़ेद रंग का होता है और इसकी एक साल में चार नस्लें होती हैं। एक्टिव पीरियड इसका जुलाई से अक्टूबर होता है और इनएक्टिव पीरियड अक्टूबर से नवंबर और अप्रैल से मई तक होता है। पत्ता लपेट सुंडी पत्ते के किनारों पर अपना थूक लगाकर पत्ते को फोल्ड कर लेती है और अंदर बैठकर पत्तों को खुरच खुरच कर सब्ज़ मादा खा जाती है, जिससे पत्ते खुश्क हो जाते हैं और फोटोसिंथेसिस का अमल रुक जाता है। इस तरह पत्ते खुश्क या टूटना शुरू हो जाते हैं, जिससे फसल की पैदावार में कमी हो सकती है। अब बात करते हैं स्प्रे के बगैर या गैर कीमियाई तरीके से कंट्रोल। धान के खेत के इर्द गिर्द जड़ी बूटियों की तलफ़ी यकीनी बनाई जाए या रोशनी के फंदे लगाकर भी इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सकता है। रोशनी के फंदे देसी तरीके से कैसे बनते हैं, इसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा। अगर इसी वीडियो में बताने लग जाऊं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। अब बात करते हैं केमिकल कंट्रोल की। ट्राई एजोफास 600 एम एल पर एकड़ या फिर सी हेलोथ्रिन 200 एम एल पर एकड़ के इस्तेमाल करनी है आपने। याद रखें, केमिकल कंट्रोल उसी वक्त करना है जब पत्ता लपेट सुंडी की नुकसान की माशी हद दो मुतासरा पत्ते या दो नाली नुमा पत्ते नज़र आएँ अगस्त के महीने में, या सितंबर अक्टूबर में दस फ़ीसद नुकसान नज़र आए तब भी आपने स्प्रे करनी है। तो मेरे काश्तकार भाइयों, उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि जो दूसरे काश्तकार भाई हैं उन तक भी ये मालूमात पहुँच जाएँ। अल्लाह हाफिज़।